हाल फिलहाल में केंद्र सरकार द्वारा एक नई स्कीम लेके आए, वो है यूपीएस नाम से। पहले NPS का विरोध कर रहे थे, अब देखिए एन से ओ पे आना था, हमारी मांग तो ओ की थी, और वो बंदर वाली उछल कूद, आप जैसे बंदरों की उछल कूद देख रहे हैं, वही सरकार कर रही है।
ने वोट की चोट से लोकसभा में दिखा दिया है। विधानसभा के अंदर कल माँ भारती के परिधान तिरंगा के नीचे ये हरियाणा का कर्मचारी अपनी मूक मूकता के साथ इनके कानों के पर्दे फाड़ेगा। चिल्ला करके तो हर कोई फाड़ता है कि विधानसभा में नब्बे सीटों में से दहाई का आंकड़ा नहीं छू पाओगे अगर कर्मचारियों को मांग को दरकिनार करोगे तो।
विरोध करते हैं कि आप NPS और यूपीएस के माध्यम से निजी कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए इतने क्यों उतावले हो चुके हो।
कि इस प्रदर्शन में Hisar के अलावा पाँच जिले, टोटल छह जिले, जिसमें Hisar, फतेहाबाद, सिरसा, जींद, भिवानी और चरखी दादरी के कर्मचारी, तमाम वर्ग, किसी भी विभाग का किसी भी दर्जे का कर्मचारी है, NPS पीड़ित है। सरकार जो ये खेल खेल रही है, NPS यूपीएस, NPS यूपीएस, कुछ नहीं NPS यूपीएस। वो पूर्व मुख्यमंत्री जी जिनको नाम लेना नहीं आया, यूनिफाइड पेंशन स्कीम, वो उसको यूनाइटेड पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, जिनको पेंशन का मतलब नहीं पता है क्या है, वो कहते हैं आपको ओल्ड एज पेंशन भी मिलेगी, ये भी मिलेगी, खाम खा का ज्ञान प्रदर्शन करते हैं, उनको बेसिक लॉजिक पता नहीं है।
पेंशन बहाली संघर्ष समिति के द्वारा कल एक Hisar की अनाज मंडी के अंदर OPS की मांग को लेकर एक तिरंगा मार्च निकाला जाएगा, जिसके अंदर पूरे प्रदेश के कर्मचारी यहाँ पर इकट्ठा हो गए। आखिर ये पूरा कार्यक्रम क्या रहेगा, हमारे साथ इस वक्त राज्य के महासचिव ऋषि नैन जी इनसे बातचीत करेंगे। सर, कल एक तिरंगा मार्च आपके द्वारा निकाला जाएगा, तो किस लिए निकाला जाएगा और कितने कर्मचारी इसके अंदर हिस्सा लेंगे?
सबसे पहले तो मैं पंजाब केसरी चैनल का धन्यवाद करता हूं कि आप हमारी वाजिब मांग को लोगों तक पहुंचाते हैं। कल देखिए हमारे यहाँ पर जिला दादरी, भिवानी, जींद, Hisar, सिरसा तमाम विभागों के कर्मचारी यहाँ पर पहुँच रहे हैं और मुझे उम्मीद है कि बीस हज़ार प्लस कर्मचारी यहाँ पहुँचेंगे, क्योंकि हम तिरंगा मार्च निकाल रहे हैं तो प्रत्येक कर्मचारी देखो तिरंगा का उनके दिल के अंदर तिरंगा है, वो तिरंगे के सम्मान में यहाँ पर आएंगे, अपनी मांग को जन जन तक पहुँचाने के लिए और तिरंगे के सम्मान में यहाँ पहुँच रहे हैं। हम लगातार 2018 से अपनी मांग को लेकर सड़कों पर है, आंदोलन रहता है। हमने बड़े बड़े प्रदर्शन किए, सरकार ने कमेटियां भी गठित की, लेकिन आपने देखा होगा हाल फिलहाल में केंद्र सरकार द्वारा एक नई स्कीम लेके आए, वो है यूपीएस नाम से। पहले NPS का विरोध कर रहे थे, अब देखिए एन से ओ पे आना था, हमारी मांग तो ओ की थी, और वो बंदर वाली उछल कूद, आप जैसे बंदरों की उछल कूद देख रहे हैं, वही सरकार कर रही है कि एन से सीधा यू यू पे चली गई। तो हम जो पूरी तरह इसका बाइकाट करते हैं, क्योंकि ये NPS से बुरी चीज़ है। हमारा सीधा सीधा देखो निजीकरण का विरोध है, यह केवल मौजूदा कर्मचारियों की लड़ाई नहीं, आने वाली पीढ़ियों की भी लड़ाई लड़ रहे हैं, और NPS जो है इस निजीकरण की जड़ है।
तो इसके खिलाफ हमारा आंदोलन है और कल हरियाणा प्रदेश के इन छह जिलों के तमाम विभागों के कर्मचारी और सभी जिलों की ब्लॉक कार्यकारिणी जिला टीमें यहाँ पर पहुँच रही है।
आखिर ये यूपीएस जो आपने बताई ये आखिर है क्या, इससे कर्मचारियों को किस प्रकार का नुकसान है? लेकिन सरकार कह रही है कि ये सेम OPS की तरह ही है।
देखिए, पहले था NPS, वो था नो पेंशन स्कीम, अब लेके यूपीएस, यूजलेस पेंशन स्कीम। हमारी मांग है OPS की। इसको अभी जो लागू करने वाले थे, जिन्होंने अनाउंस किया, प्रधानमंत्री जी, उनके मंत्री, वित्त सचिव, वो सारे के सारे OPS ले रहे हैं। और जिस संगठन को बुलाया गया वहाँ बातचीत करने के लिए, वो OPS में, वो लोग यूपीएस के फायदे गिना रहे हैं स्वयं OPS में। मैं सबसे पहले तो आपके माध्यम से उनसे अपील करूंगा कि आप OPS को छोड़कर आप स्वयं क्यों नहीं ले लेते यूपीएस? अगर OPS जैसी स्कीम है, हमारी मांग तो OPS की, तो आप अगर जैसी शब्द हट ही जाएगा, आप OPS बहाल कर दीजिए। इसको लेकर हम देखो, जो यूपीएस आई है उसमें कोई वो नहीं है जो कर्मचारी हित में हो, उसमें अब बल्कि जो स-, आम जनता पर बर्डन है वो और बढ़ा दिया गया। पहले सरकार का हिस्सा दस प्रतिशत शेयर मार्केट में लगता था, अब उसको साढ़े अठारह प्रतिशत कर दिया गया। वो केवल किसका पैसा है? आम जनमानस का, उसके टैक्स का पैसा अब साढ़े अठारह परसेंट शेयर मार्केट में लगाया गया। हम तो ये विरोध करते हैं कि आप NPS और यूपीएस के माध्यम से निजी कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए इतने क्यों उतावले हो चुके हो, क्यों उनके प्रति ऐसी क्या वफादारी है? इस वो चीज़ है सिर्फ यूपीएस, कर्मचारी को उसमें कुछ नहीं मिल रहा। दिखाने को तो साढ़े अठारह परसेंट कर दिया, लेकिन हमारा दस प्रतिशत भी हमें वापस नहीं मिल रहा इसमें। और एक सर्विस लेंथ इसमें कर दी कि पच्चीस साल की नौकरी होगी तब आपको पेंशन मिलेगी। भाई अर्धसैनिक बल की तो नौकरी ही पंद्रह से बीस साल की होती है, उनको तो टोटली बाहर कर दिया। और हरियाणा में सर्विस में अप्लाई करने की एज बयालीस साल है, और हमारे कुछ साथियों को आरक्षण के तहत जो छूट है, एक्स सर्विस मैन है, पाँच साल उनको अलग से छूट है, वो सैंतालीस साल का तो सर्विस के लिए अप्लाई करता है हरियाणा में। फिर दो तीन साल में हमारी नौकरियां सिरे चढ़ती है, तो पचास में जाके वो लगा, अट्ठावन में रिटायर्ड हो गया, तो उसकी कैसे पच्चीस साल की सर्विस होगी? टोटली फेक है, सिरे से खंडन है, और हमारी वाजिब मांग केवल और केवल OPS की है।
तो आखिर ये तिरंगा मार्च ही नाम क्यों रखा गया इसका?
देखिए, तिरंगा देश का सर्वोपरि है, हर व्यक्ति है जो देश का उसके दिल में तिरंगा है, और हमारे शहीदों की कुर्बानी की वजह से हमें तिरंगा मिला है। उनको याद करते हुए जो उन्होंने हमें एक लोकतंत्र दिया, वो संविधान दिया, और संविधान में हमें आंदोलन करने की छूट दी, उसके सम्मान में हम ये यात्रा कर रहे हैं।
चलो, आप लगातार OPS की मांग कर रहे हो, कर्मचारी ये लगातार यानी कि सरकार से OPS की मांग कर रहा है और आप सड़कों पे भी उतरे, ज्ञापन भी आपने मंत्रियों को दिया, घेराव भी किया, हाँ, लेकिन आपकी मांग जो कि तो अब नहीं हुई है। लेकिन अब जो है विधानसभा के जो चुनाव आ गए हैं, तो इसको लेकर अब कर्मचारी किस तरह से लाभबंद होगा?
देखिए, पेंशन बहाली संघर्ष समिति का एक ही फैसला है कि जो हमारे साथ हम उनके साथ, जो हमारे विरोध में हम उनके खिलाफत करने का काम करेंगे। अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं, तमाम विपक्षी दलों से हमने अनुरोध किया है हमारी मांग को पूरा करे, सरकार से हमने बार बार अनुरोध किया। हम किसी राजनीतिक दल से हमारा कोई वास्ता नहीं, हम हर एक जहाँ पर जिस पार्टी की सरकार थी वहाँ पर हमने उसके खिलाफ आंदोलन किया। ये पूरे देश के दो लाख दो करोड़ तेरह लाख कर्मचारियों का मुद्दा, उनके परिवार का मुद्दा है, आने वाली पीढ़ियों का मुद्दा है। हम उसके साथ जाने का काम करेंगे जो हमारी पेंशन को बहाल करेगा।
तो हमारे साथ जिला प्रधान है दिनेश पाबड़ा जी, इनसे बात करेंगे। सर, अ, क्या कहेंगे जो कल की जो तिरंगा मार्च जो आप निकाल रहे हो, कितने कर्मचारी इसके अंदर हिस्सा लेंगे?
ऋषिपाल नैन जी ने अभी बताया आपको कि हमारी उम्मीद लगभग लगभग बीस हज़ार प्लस कर्मचारी की है कि हरियाणा, समस्त हरियाणा प्रदेश से यहाँ पर बीस हज़ार से ज़्यादा कर्मचारी पहुँचेगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता देता हूँ, पेंशन बहाली संघर्ष समिति ने 2018 से लेकर आज तक के जितने भी आंदोलन किए हैं, हमारी उम्मीद से कई गुना ज़्यादा कर्मचारी पहुँचे हैं। हमारी उम्मीद हमने आपको बता दी, बाकी कल आप आकर के जब आप रिकॉर्ड करेंगे तो आप देखिएगा जन सैलाब अपने हक और अधिकार के लिए किस तरह से लामबंद होकर के आता
तो Hisar की इस मार्च के अंदर कितने जिलों के कर्मचारी आएंगे?
है। हाँ देखिए, Hisar के इस प्रदर्शन में Hisar के अलावा पाँच जिले, टोटल छः जिले, जिसमें Hisar, फतेहाबाद, सिरसा, जींद, भिवानी और चरखी दादरी के कर्मचारी, तमाम वर्ग, किसी भी विभाग का किसी भी दर्जे का कर्मचारी है, NPS पीड़ित है, सरकार जो ये खेल खेल रही है NPS यूपीएस NPS यूपीएस, कुछ नहीं NPS यूपीएस। वो पूर्व मुख्यमंत्री जी जिनको नाम लेना नहीं आया, यूनिफाइड पेंशन स्कीम, वो उसको यूनाइटेड पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, जिनको पेंशन का मतलब नहीं पता है क्या है, वो कहते हैं आपको ओल्ड एज पेंशन भी मिलेगी, ये भी मिलेगी, खाम खा का ज्ञान प्रदर्शन करते हैं, उनको बेसिक लॉजिक पता नहीं है। और इसके खिलाफ हरियाणा का तमाम वर्ग का कर्मचारी लामबंद है और अपने वोट की चोट से लोकसभा में दिखा दिया है। विधानसभा के अंदर कल माँ भारती के परिधान तिरंगा के नीचे ये हरियाणा का कर्मचारी अपनी मूक मूकता के साथ इनके कानों के पर्दे फाड़ेगा। चिल्ला करके तो हर कोई फाड़ता है कि विधानसभा में नब्बे सीटों में से दहाई का आंकड़ा नहीं छू पाओगे अगर कर्मचारियों को मांग को दरकिनार करोगे तो। ये अगर आप यूं कहते हैं कि यूपीएस और अब OPS में कोई फर्क ही नहीं है, तो महाराज OPS ही ले आते फिर। जब इस जैसी ही चीज है तो इस जैसी क्यों, वही क्यों नहीं? तो कल आप देखेंगे कि हरियाणा का तमाम कर्मचारी यहाँ पर आकर के सरकार के खिलाफ अपनी मांग के लिए पुरजोर ताकत के साथ अपना प्रदर्शन OPS तिरंगा मार्च निकालने वाले।
चलो, लगातार मांग कर रहे हो OPS की, लेकिन इस तिरंगा मार्च के बाद भी कर्मचारियों की अगर मांग सिरे नहीं चढ़ी तो अब फिर इसके बाद अगला कदम किस प्रकार का रहेगा?
देखिए सर, फिर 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 हमने ब्लॉक स्तर, जिला स्तर और राज्य स्तर के साथ राष्ट्रीय स्तर पर भी आंदोलन किया। हर वक्त सरकार में बैठी पार्टी के लोगों से गुहार लगाई कि इन कर्मचारियों का अधिकार है, ये डिमांड नहीं है, हमारी मांग नहीं है, छीना गया है, उस अधिकार को मान, सुन लो इनके कर्मचारियों की। कर्मचारी सरकार का ही होता है, आपका ही है, आपकी फेवर में काम करता है, आपके, आपकी सत्ता चलाने का काम कर्मचारी करता है। लेकिन इन्होंने नहीं सुनी। हमारे नेतृत्व ने फैसला लिया वोट फॉर OPS का। लोकसभा की इलेक्शन में हमने वोट फॉर OPS करके इन अहंकारी लोगों के जबड़े से पांच सीटें निकाल ली और दूसरी पार्टी को दे दी, जो दूसरी पार्टी पर आसपास के प्रदेशों में पुरानी पेंशन बहाल करने का काम करती आ रही। अब भी दूसरी पार्टी के लोगों से भी हम एक बात कहना चाहते हैं कि समय रहते अपने चुनावी घोषणा पत्र से पहले लोकसभा में आप लोग चूक गए थे, छल किया था, हमें नहीं पता। आपके घोषणा पत्र की मुख्य चार पांच मांगों में अगर हमारा मुद्दा है तो हम वोट फॉर OPS करेंगे। वोट फॉर OPS तो हमारा रहेगा तो आपके पक्ष में करेंगे, अदरवाइज हरियाणा का कर्मचारी वोट फॉर OPS किसी भी मजबूत पार्टी जो हमारी मांग का समर्थन करेगी उसके पक्ष में करके OPS की सरकार बनाने का काम करेगा। पार्टी चाहे कोई सी भी हो, सरकार OPS की बनने वाली।
तो ये थे हमारे साथ कुछ कर्मचारी, इनका यही कहना है कि कल एक Hisar की अनाज मंडी के अंदर जो कर्मचारियों द्वारा एक तिरंगा मार्च निकाला जाएगा और जिसके अंदर कर्मचारी लगातार OPS की मांग कर रहे हैं। अगर इनकी अगर मांग जल्द से जल्द पूरी नहीं होगी तो अगले आने वाले समय में यह कोई बड़े आंदोलन की रूपरेखा भी तैयार कर सकते हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए Hisar से विनोद सैनी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।